हेलो दोस्तों, Pointrelclasses के यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त लकी। दोस्तों आज मैं आपको पढ़ाऊंगा schedules of indian constitution. दोस्तों आज मैं आपको अनुसूचियों के बारे में पढ़ाऊंगा और आज ये आप आखिरी बार पढ़ोगे क्योंकि आज के बाद आपको ये ऐसे उंगलियों में याद हो जाने वाला है। ठीक है दोस्तों। देखो दो चीज़ें होती हैं, एक होता है कि आप ट्रिक से याद करो और दो दिन में भूल जाओ। एक होता है पूरे मतलब बहुत तरीके से, मतलब एक एक चीज़ बारीकी से देखो, उसको गहन अध्ययन करो, उस पर छोटे छोटे नोट्स बनाओ, आपको बहुत से फट से याद हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, ऐसा नहीं है कि मैं ट्रिक नहीं बताऊंगा, मैं आपको ट्रिक भी बताऊंगा। और अच्छी बात यह है कि मैं आपको हिंदी में भी ट्रिक बताऊंगा और मैं आपको इंग्लिश में भी ट्रिक बताऊंगा, यानी कि दोनों जो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं उनको भी समझ में आएगा और जो इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं उनको भी समझ में आएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले हम विस्तार से जानते हैं कि schedules होते क्या है, ये कहाँ से आए, कहाँ डाले गए, क्यों इनको डाला गया है ना, और किस शेड्यूल का क्या मतलब है, कब इनको ऐड करा गया, क्यों इनको ऐड करने की ज़रूरत पड़ी। दोस्तों इन चीज़ों को हम बहुत बारीकी से आज समझने वाले हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं schedules होते क्या है। जैसे शुरुआत में जब क्या हुआ, संविधान बना था तो हमारे पास 395 आर्टिकल्स थे। ठीक है, उसके बाद जो भी चीज़ें रह गई उनको डाल दिया गया कहाँ, schedules में, उनको डाल दिया गया अनुसूचियों में। ठीक है, तो दोस्तों पहले क्या थे हमारे पास, सिर्फ 8 शेड्यूल थे। ठीक है, बाद में 4 और जोड़ दिए गए, जैसे जैसी जरूरत पड़ती गई वैसे वैसे schedules जोड़ दिए गए, क्या पता आगे भी जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों अभी जैसे हमारे आर्टिकल्स बढ़ते रहते हैं तो दोस्तों शेड्यूल भी उसी तरह 4 schedules हमारे बढ़ गए हैं। ठीक है, जब शुरुआत में जब संविधान बना था दोस्तों उस वक्त क्या थे हमारे पास, 8 जो थे वो अनुसूचियां थी और 395 आर्टिकल्स थे। और आपको पता है ये क्वेश्चन मैं आपको polity सीरीज में पढ़ा चुका हूँ, है ना। तो दोस्तों ये तो रही schedules के बाद। और एक और क्वेश्चन आता है एग्जाम में, क्या schedules constitution का पार्ट हैं? हाँ बिल्कुल दोस्तों, schedules are a part of constitution. हाँ, अनुसूचियां जो है वो constitution का ही पार्ट है। ये क्या है, जितने भी आर्टिकल्स है उसके अंत में ये schedules पूरी अनुसूचियां एक साथ दी गई है। तो दोस्तों यहाँ हम schedules के बारे में बात करेंगे और हर शेड्यूल के बारे में जानेंगे किस शेड्यूल में क्या होता है और क्यों रखा जाता है। और मुझे इतना पता है दोस्तों, आपको ना ये schedules ऐसे ही याद हो जाएंगे, जैसे ही मैं आपको पढ़ाऊंगा आपको वैसे ही याद हो जाएंगे, आपको ट्रिक की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन फिर भी मैंने आपको बताया है, जैसे कि मैंने ट्रिक भी रखी है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हमारी पहली अनुसूची, यानी कि प्रथम अनुसूची हमारी दोस्तों क्या है। यहाँ पर किसके बारे में उल्लेख है दोस्तों, भारतीय संघ के घटक राज्य व संघ। दोस्तों एक चीज़ समझना, जो भी मैंने रेड कलर में लिखा है ना दोस्तों वो मेन है, उसको आपको हाईलाइट कर रखा है मैंने, वो आपको पकड़ना है। ठीक है, तो यहाँ पर भारतीय संघ के घटक राज्यों एवं केंद्र शासितों का उल्लेख है। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों मेन बात जो है किसके बारे में बात करी गई है, यहाँ बात करी गई है दोस्तों किसके बारे में, स्टेट्स एंड टेरिटरीज के बारे में। और अगर उन स्टेट्स में कोई बाउंड्रीज बदलती है, उनमें जो भी बदलाव आता है, या किसी एक स्टेट से दो स्टेट बदल जाते हैं, तो दोस्तों वो भी किस में आते हैं, वो भी प्रथम अनुसूची में आती है। यानी कि प्रथम अनुसूची जो है वो दोस्तों किससे आ रही, किससे रिलेटेड है, स्टेट्स एंड इट्स बाउंड्रीज और या फिर यूनियन टेरिटरीज से रिलेटेड है। ठीक है दोस्तों, तो ये था हमारा पहला अनुसूची। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों दूसरी अनुसूची हमारे पास यहाँ पर है, दूसरी अनुसूची, और दूसरी अनुसूची कहती है दोस्तों भारत के विभिन्न पद अधिकारियों के लिए जाने वाले वेतन भत्ते और पेंशन का उल्लेख। दोस्तों सेकेंड अनुसूची में ये बताया गया है कि किसको कितनी सैलरी मिलती है और किसको कितनी तनख्वाह मिलती है, वेतन मिलता है, क्या भत्ते मिलते हैं, उनके बारे में बताया गया, यानी कि सैलरी के बारे में बताया गया है किनको, ऑफिस होल्डिंग पब्लिक ऑफिस। अब दोस्तों यहाँ पर अब क्वेश्चन ये नहीं आता, मैं आपसे बताता हूँ क्वेश्चन क्या आता है। दोस्तों क्वेश्चन यहाँ पर ये आता है, यहाँ पर क्वेश्चन ये आता है कि किस किस को सैलरी, सेकंड जो अनुसूची है, द्वितीय अनुसूची है, वहाँ पर किस किस की सैलरी, किस किस की पेंशन के बारे में बात की गई है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर आपको यही बताने वाला हूँ। मेरा मकसद आपको Schedules पढ़ाना नहीं था, Schedules पढ़ाना तो मैं आपको ट्रिक बताता, आपको ऐसे याद हो जाता, लेकिन दोस्तों आपको थोड़ा डीप अंदर पता होना चाहिए ना कि दूसरी अनुसूची अगर हम पढ़ रहे हैं तो वहाँ पर किसके वेतन के बारे में बात करी गई, क्या किसी सरकारी कर्मचारी के वेतन के बारे में बात करी गई है या किसी प्राइवेट फैक्ट्री में काम करने वाले के वेतन के बारे में बात करी गई है, तो जिसके बारे में बात करी गई है हम वो जानेंगे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आपको क्या समझना है दोस्तों, यहाँ पर एक छोटी सी ट्रिक मैंने बता रखी है, यहाँ पर आपको बताना है, बनाना है, यहाँ पर आपको बनाना है पीसीएस, ठीक है, पीसीएस बना चीफ जस्टिस, यानी कि पीसीएस बना चीफ जस्टिस, यानी कि जो चीफ जस्टिस था वो क्या बन गया, पीसीएस बन गया। क्या क्या ट्रिक है, पीसीएस बना, कौन बना, चीफ जस्टिस, ठीक है, जो चीफ जस्टिस साहब थे वो क्या बन गए, पीसीएस बन गए। ठीक है, चलो अब मैं आपको बताता हूँ इसका क्या मतलब है, पीसीएस का क्या मतलब है, किस किस कौन कौन यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताता किस किस के वेतन के बारे में यहाँ पर बात की गई है। तो दोस्तों पी से हो गया प्रेसिडेंट, है ना, पी से कौन हो गया, पी से हो गया प्रेसिडेंट, यानी कि यहाँ पर प्रेसिडेंट की सैलरी की बात करी गई है। और आपको पता है अगर प्रेसिडेंट की सैलरी की बात करी गई है तो प्रेसिडेंट के अनुरूप कौन होता है दोस्तों स्टेट में, वो होता है गवर्नर, तो प्रेसिडेंट से गवर्नर भी आ गया, आपको ये समझना है, ठीक है, ओके। दूसरा हो दोस्तों पी सी, सी था ना दोस्तों, सी से होता है चेयरमैन, है ना, सी तो हो गया यहाँ पर चेयरमैन। दोस्तों चेयरमैन कहाँ का, चेयरमैन कहाँ होता है, चेयरमैन होता है दोस्तों कहाँ पर, राज्यसभा में। तो राज्यसभा का चेयरमैन, अगर राज्यसभा का चेयरमैन है तो दोस्तों कहाँ का होगा, विधान परिषद का भी होगा, आप समझ गए, क्योंकि राज्यसभा स्टेट में विधान परिषद राज्यसभा की तरह काम करता है। तो आपको दो का पता चल गया, एक तो आपको पता चला किसका, पी से प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट का मतलब गवर्नर भी है। दूसरा आपको पता है सी से चेयरमैन, राज्यसभा का चेयरमैन या डिप्टी चेयरमैन, और जो स्टेट वो है विधान परिषद है, ठीक है, लेजिस्लेटिव काउंसिल है, वहाँ का चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन, ठीक है दोस्तों। अच्छा तीसरा होता है एस, एस से हो गया तो उसको कौन, स्पीकर, कहाँ का स्पीकर, लोकसभा का स्पीकर और लोकसभा का डेप्यूटी स्पीकर। और दोस्तों कहाँ का स्पीकर, जो लेजिस्लेटिव असेंबली होता है वहाँ का भी स्पीकर, यानी कि विधानसभा का भी स्पीकर। अच्छा, ये तो हो गया पीसीएस। अब पीसीएस क्या बना था? पीसीएस बना था चीफ जस्टिस। तो दोस्तों फिर से दूसरा सी, ये चीफ जस्टिस था, यहाँ पे सीजे था ना, सीजे, तो सी से मतलब CAG, controller and auditor general of India, जिसके बारे में मैं आपको बहुत अच्छी तरह से पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। तो कैग की सैलरी के बारे में बात की गई है। और दोस्तों आखिरी हुआ हमारे पास जजेस। अब जे से हुआ जजेस, तो जजेस कौन दोस्तों? जजेस हो गए सुप्रीम कोर्ट के, और सुप्रीम कोर्ट के हैं तो हाई कोर्ट के भी हो गए। तो दोस्तों देखो कितनी मस्त ट्रिक से आपको समझ में आया। देखो ये होता है पढ़ना, यानी कि आपको अक्सर आपको ये पता होता है कि द्वितीय अनुसूची में सैलरी के बारे में बात करिए, लेकिन किसकी सैलरी के बारे में बात करी गई है तो आपको समझ में आ गया किसकी सैलरी की बात हुई है। वहाँ पर बात हुई है पीसीएस, पीसीएस बना सीजे, यानी कि पीसीएस और चीफ जस्टिस की सैलरी के बारे में बात हुई। आप ऐसे भी जान सकते हो कि पीसीएस और चीफ जस्टिस की सैलरी के बारे में बात हो रखी है, और लेकिन इन दोनों से इसका कोई मतलब ही नहीं है, है ना। तो दोस्तों हमारी trick थी, आपको समझ में आ गया होगा। मैं आपको दोबारा बता देता हूँ। पी से हो गया प्रेसिडेंट, यानी कि प्रेसिडेंट हुआ तो दोस्तों पी से हो गया प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट हुआ तो गवर्नर भी हुआ, ठीक है दोस्तों। अच्छा, सी से हुआ चेयरमैन, कहाँ का चेयरमैन? राज्यसभा का चेयरमैन, तो दोस्तों वो चेयरमैन कहाँ का होगा? विधान परिषद का भी होगा, डिप्टी चेयरमैन भी होगा, ठीक है। फिर आ गया दोस्तों एस से होगा स्पीकर, लोकसभा का स्पीकर, डेप्यूटी स्पीकर, तो विधानसभा का भी स्पीकर, डेप्यूटी स्पीकर। फिर बना दोस्तों कैग, कैग हो गया तो कैग का हो गया, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों हो गया जजेस, कहाँ के? सुप्रीम कोर्ट के, हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस से लेकर सारे जो भी जजेस होते हैं उनकी बात हो रही है। तो दोस्तों ये थी द्वितीय अनुसूची, बहुत अच्छी तरह आपको समझ में आया होगा। ओके, अब आते हैं दोस्तों तीसरी अनुसूची में। तीसरी अनुसूची हमारे पास किसके बारे में? तीसरी अनुसूची हमारे पास शपथ के बारे में। कौन सी शपथ? यानी कि जब भी कोई पद अधिकारी, क्या होता है, जैसे आपको देखा होगा जब प्रधानमंत्री बनता है तो वो शपथ लेता है, है ना। जब कोई मंत्री जब लोकसभा में चुनाव लड़के जाता है, जीत जाता है तो वो शपथ लेता है। तो जितने भी शपथ, ओथ के बारे में, अफर्मेशंस के बारे में बात करी गई है, और यहाँ पर शपथ के बारे में बात की गई है। अब दोस्तों यहाँ पर कौन कौन शपथ लेता है, ये भी एक क्वेश्चन है। बात तो ये ठीक है, आप समझ गए कि बात हो रही है शपथ की, लेकिन किसकी शपथ की? तो यहाँ पर दोस्तों किसकी शपथ की बात हो रही है? देखो यहाँ पर मैं आपको वही trick बताता हूँ। यहाँ पर आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर आपको वो चीफ जस्टिस तो वैसे ही रखना है जो ऊपर पीसीएस था, लेकिन यहाँ पर आपको चेंज कर देना है, पीसीएस की जगह आपको लिख देना है एमसीएम, बस एमसीएम जेसी ये बना देना आपको, ठीक है। ऊपर पीसीएस था, पीसीएस बना था चीफ जस्टिस, इस बार एमसीएम बना, ठीक है, तो ये बना चीफ जस्टिस, ठीक है। अब एमसीएम में कौन कौन आता है दोस्तों ये समझेंगे बहुत अच्छी तरह से, ठीक है। तो पहला एमसी आता है दोस्तों मिनिस्टर्स ऑफ यूनियन, जो भी यूनियन के मिनिस्टर्स होते हैं सेंट्रल के, अगर सेंट्रल के होंगे तो फिर स्टेट के भी होंगे, वेरी गुड, तो मिनिस्टर से हो गया, ठीक है दोस्तों। सी से आता है कैंडिडेट। अब कैंडिडेट कौन दोस्तों? कैंडिडेट भी शपथ लेता है। आपने देखा होगा जब वो नॉमिनेशन करता है तो उसमें शपथ ग्रहण करता है कि मैं चुनाव जो है ईमानदारी से लड़ूंगा, है ना। तो जो कैंडिडेट चुनाव लड़ने के लिए बात कर रहा होता है, यानी कि लोकसभा और विधानसभा के लिए जो चुनाव लड़ने के लिए जो अपना नॉमिनेशन करता है दोस्तों, वो भी शपथ लेता है। तो यहाँ पर कैंडिडेट, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है, जो कैंडिडेट चुनाव लड़ने जा रहा होता है दोस्तों, ये बहुत डीप बात है, बहुत कम लोग समझाएंगे आपको, वो कैंडिडेट भी शपथ लेता है, ठीक है। अच्छा, तीसरा हो गया दोस्तों एम। अब एम से कौन हो गया फिर से दोस्तों? मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, यानी कि हम बात कर रहे थे MCM C J। M से कौन थे? यूनियन के मिनिस्टर, स्टेट के मिनिस्टर। सी से कौन था? कैंडिडेट था, यानी कि कैंडिडेट कौन थे? अगर लोकसभा के कैंडिडेट जो चुनाव लड़ने जा रहा है वो होगा, अभी लड़ने से पहले की बात हो रही है, अभी चुनाव जीता नहीं है, हार जीत हार नहीं हुई, लड़ने से पहले की बात हो रही है, तो लेजिस्लेटिव काउंसिल असेंबली का भी होगा। एम से दोस्तों मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, यानी कि अब अगर वो पार्लियामेंट में जीत के चले गया है तो अब वो शपथ लेगा, तो वो भी देखो एम हो गया। और यही चीज़ लेजिस्लेटिव असेंबली में भी लागू है। बाकी सी जे वही है, सी से कौन था? CAG, control and auditor general. और जे से कौन था? जे से था जजेस। ठीक है दोस्तों, ये लोग जो हैं इनके शपथ के बारे में बात की गई है। ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों किस किस की यहाँ पर शपथ के बारे में बात करी गई है, MCM CJ के बारे में बात की गई है। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, अक्सर ये चीज़ें मालूम नहीं होती हैं और ये क्वेश्चन दोस्तों ऐसे पेपर में आ जाएगा ना, मतलब आपको ये जब वो पेपर दोगे ना, मतलब देख के बड़ी खुशी होगी कि वाह हमने पढ़ा था, लकी सर ने हमें कहीं पढ़ाया था। ठीक है, that time would be a proud moment for me कि मतलब हाँ मेरा पढ़ाया हुआ क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए, गुड। और अक्सर आता तो है ही। चलो आते हैं हम अनुसूची 4। अब आते हैं दोस्तों 4। आप समझ गए होंगे, दो क्वेश्चन आपने बहुत अच्छी तरह समझा कि कौन किसको शपथ दिला रहा है या किसके एमोलूमेंट्स के बारे में बात की गई है। तो अब आते हैं दोस्तों चौथी अनुसूची, यहाँ पर किसके बारे में बात की गई है दोस्तों? यहाँ पर भी मैं आपको कुछ बहुत बेसिक चीज़ें बताने वाला हूँ। यहाँ पर बात की गई है, यहाँ पर बात की गई है दोस्तों किसके बारे में? राज्यसभा में प्रतिनिधित्व के बारे में बात की गई, यानी कि राज्यसभा में जो मेंबर चुन के जाते हैं अलग अलग स्टेट से और अलग अलग ये क्या कहते हैं यूनियन टेरिटरी से। और दोस्तों मैंने आपको बताया था दो ही यूनियन टेरिटरी ऐसी है जहां से राज्यसभा में मेंबर चुन के जाते हैं। कौन कौन थे दोस्तों? दिल्ली और पुडुचेरी, मैंने आपको बताया था, है ना। तो दोस्तों ये भी बता रहा हूँ। और मैं आपको बता दूँ 9 राज्य ऐसे हैं दोस्तों जहाँ से राज्यसभा के लिए सिर्फ एक मेंबर जाता है, है ना। 9 राज्य ऐसे हैं जहाँ से मैंने इसकी भी ट्रिक बता रखी है आपको, वो लोकसभा वाले में शायद लोकसभा या राज्यसभा जब मैं पढ़ा रहा था तो आपको बताया था कि 7 sisters with their brother Pudo went to, मैंने आपको बताया था कहाँ। तो 9 राज्य दोस्तों ऐसे हैं जहाँ पर क्या होता है, जहाँ पर राज्यसभा के एक मेंबर है। तो दोस्तों अब जानते हैं राज्यसभा के बारे में। यहाँ पर क्या बात करेगी, चौथी अनुसूची में ये बात की गई है कि राज्यसभा में जो मेंबर चुन के आएंगे वो कैसे कैसे आएंगे। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको कुछ बता देता हूँ एक क्वेश्चन जो, और मैंने ये तो बता ही दिया आपको कि जो राज्यसभा मेंबर आते हैं वो 9 राज्य ऐसे हैं जहाँ पर एक एक मेंबर आते हैं। तो दोस्तों कभी भी क्वेश्चन क्या आता है, हाईएस्ट नंबर ऑफ मेंबर्स कौन से से आते हैं, हाईएस्ट नंबर। तो हाईएस्ट नंबर ऑफ मेंबर, दोस्तों एक बात आप हमेशा ध्यान रखो, कभी भी जब पूछता है ना मेंबर के बारे में हाईएस्ट हो हाईएस्ट, तो आप हमेशा यूपी याद रखो, बस ये ट्रिक है, यूपी याद रखो आप कि जब भी हाईएस्ट की बात करें तो आपको क्या याद रखना है दोस्तों, आपको याद रखना है यूपी। ठीक है, अब यूपी से क्या मतलब, मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ दोस्तों, इसलिए मैं ऐसे कह रहा हूँ क्योंकि लोकसभा में सबसे ज़्यादा सीट किसकी है दोस्तों, यूपी की है। तो राज्यसभा में किसकी है, यूपी की है। ठीक है, तो जो हाईएस्ट सीट है दोस्तों वो यूपी की ही है, ठीक है। अच्छा, अब तो राज्यसभा में यूपी की कितनी सीट है दोस्तों? यूपी की राज्यसभा में सीट है दोस्तों 31 सीट, 31 सीट। तो दूसरे नंबर पर कौन आता है? दूसरे नंबर पर आता है दोस्तों महाराष्ट्र, ठीक है, महाराष्ट्र आता है दूसरे नंबर पर। किसके बारे में? लोकसभा, राज्यसभा में सीट, सॉरी राज्यसभा में जो यूपी की सीट है दोस्तों कितनी है? वो है 31 सीट। और राज्यसभा में महाराष्ट्र की जो सीट है दोस्तों वो कितनी है? वो है 19 सीट। ये दूसरे नंबर पर आता है। और तीसरे नंबर पर आता है दोस्तों तमिलनाडु, तमिलनाडु की सीट है 18 सीट। दोस्तों बहुत डीप बता रहा हूँ मैं, और आज की क्लास मैं इसलिए इतना डीप बता रहा हूँ क्योंकि जो हमारी वीडियो है ना बहुत सारे यूपीएससी एस्पिरेंट भी देखते हैं दोस्तों। तो उन लोगों ने मुझसे ये कहा कि बहुत सारा आसान सा चीज़ें आप बता रहे हो, तो हालांकि उनको ये समझना चाहिए कि मैं पढ़ा रहा हूँ तो मुझे तो सबको देख के चलना है ना, मुझे तो बेसिक बच्चों को भी देख के चलना है और यूपीएससी वालों को भी देख के चलना है। तो दोस्तों आज मैंने टॉपिक का ही गहन गहन अध्ययन करके लिया है, तो आप उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आ रही होगी। तो दोस्तों राज्यसभा के बारे में आपने जाना, चौथी अनुसूची आपने समझी। दोस्तों पांचवी अनुसूची जो है यहाँ पर बात की है किसकी क्षेत्रों को, किसकी कौन से क्षेत्रों, अनुसूचित क्षेत्रों में और अनुसूचित जनजाति के क्षेत्रों में, ठीक है दोस्तों। जो पूरे जो ऑल इंडिया में जितने भी हमारे schedules एरिया है उनके बारे में यहाँ पर बात की गई है। जितने भी हमारे इंडिया में ऑल इंडिया में क्या है शेड्यूल एरिया है उनके बारे में, या शेड्यूल ट्राइब है उनके बारे में बात की गई है। दोस्तों यहाँ पर ये बताया गया है लगभग दोस्तों हमारे अभी इंडिया में ऐसे 10 राज्य हैं जहाँ पर ये चीज़ें, मतलब 10 राज्य हैं। और यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर ट्राइब एडवाइजरी काउंसिल बनाई जाती है, ठीक है, tribe schedule tribe advisory council बनाई जाती है। और दोस्तों यहाँ पर ये भी होता है कि मतलब जो भी वहाँ की जो पार्लियामेंट, वो जो भी वहाँ पर लेजिस्लेटिव असेंबली होती है उस जगह का 3/4 रिप्रेजेंटेशन जो है वो एमएलए जो है वो उसी ट्राइब के होते हैं, है ना। तो दोस्तों ऐसा शायद इंडिया में करीब 10 स्टेट्स में ऐसा है, ठीक है। तो ये पांचवा जो है दोस्तों ये पूरे भारत की बात करता है। पूरे भारत में जो भी अनुसूचित क्षेत्र है या अनुसूचित जनजाति हैं उनके संरक्षण के लिए, उनके नियंत्रण के बारे में, उन पर कैसे हम कंट्रोल करेंगे उनके बारे में ये बात करता है, ठीक है दोस्तों। अब बात क्या करता है, ये बात करता है कि क्योंकि देखो दोस्तों यहाँ पर है क्या कि अलग अलग ट्राइब, अलग अलग शेड्यूल एरियाज, उनके कल्चर को प्रिजर्व करना जरूरी है ना। तो उनके कल्चर को, उनका कल्चर भी खत्म ना हो और हमारी राष्ट्रीय एकता भी बनी रहे। तो ऐसा क्या प्रावधान इसमें रखे गए हैं कि ना तो उनका कल्चर ही खत्म हो और हमारी राष्ट्रीय एकता भी बनी रहे, तो इसीलिए स्पेशल प्रावधान रखे गए हैं। लेकिन दोस्तों ये तो था पांचवा, लेकिन जो छठवां है दोस्तों उसमें स्पेशल ही रखा गया है। यहाँ पर तो सबके लिए था, पूरे ऑल इंडिया की बात हो रही है। लेकिन दोस्तों जो यहाँ पर जो 6 शेड्यूल है दोस्तों, यहाँ पर भी हम बात करते हैं किसकी, ट्राइबल एरियाज़ की। यहाँ पर हम बात करते हैं अदर ट्राइबल एरियाज़। हम अदर ट्राइबल एरियाज़ में कौन आते हैं दोस्तों, चार आते हैं, आसाम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। दोस्तों ये आते हैं चार, ठीक है। अब आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, दोस्तों हम इसको याद कैसे करेंगे, मैंने आपको ये भी याद करा रखा है जब आपको राज्यसभा पढ़ा रहा था। इसको बोलते हैं हम ATM square. क्या बोलते हैं, ATM square या ATM money बोल सकते हैं, ठीक है। ATM से क्या निकालते हैं, मनी निकालते हैं ना हम, तो ATM money बोल सकते हैं, ऐसे याद रहेगा, ठीक है। आसाम हमने पढ़ा आसाम, ठीक है। दूसरा था दोस्तों क्या, त्रिपुरा, ठीक है। यहाँ से दोस्तों हमारे क्या मेघालय और मिजोरम। दोस्तों ये हमने याद किया एटीएम मनी, आप उम्मीद है आपको समझ में आया होगा, है ना। हमने कहा था असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, ठीक है, एटीएम मनी। दोस्तों यहाँ ध्यान रखना नॉर्थ ईस्ट में एक मणिपुर भी है, ठीक है, तो यहाँ पर मणिपुर नहीं है, ठीक है, मणिपुर नहीं है, एम से 3 है ना, वहाँ पर मेघालय है, मिजोरम है और मणिपुर है, तो मणिपुर नहीं है, ध्यान रखना, ठीक है। तो छठी अनुसूची में स्पेशली 4 ट्राइब्स के बारे में बात की गई है, इनको अलग से कुछ प्रावधान दिए गए हैं। इसलिए दोस्तों क्योंकि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो है हिंदी कम बोली जाती है ना, तो किसी न किसी तरह इनकी भाषा को जीवित रखने के लिए, इनके कल्चर को जीवित रखने के लिए दोस्तों स्पेशल प्रोविजन दिए गए हैं। इनका एडमिनिस्ट्रेशन भी कुछ इसी तरह से दिया गया है कि एडमिनिस्ट्रेशन भी इनको ज़बरदस्ती नहीं बोल सकते। इन राज्यों में दोस्तों जो नेशनल जो ऑफिशियल भाषा होती है दोस्तों वो इंग्लिश हो सकती है या इनकी जो अपनी भाषा है वो हो सकती है, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं कि वो हिंदी हो। चलिए दोस्तों अब हम जाते हैं अपने सातवें अनुसूची में। हमारा सातवां जो शेड्यूल है आज का वो है यहाँ पर केंद्रीय या राज्यों के शक्तियों के बंटवारे के बारे में। अब केंद्रीय और राज्य के शक्तियों का बंटवारा मतलब फेडरल स्ट्रक्चर, यानी कि फेडरलिज्म का मतलब ही दोस्तों क्या होता है कि जो पावर क्या होता है डिस्ट्रीब्यूट की होती है ना, तो यहाँ पर दोस्तों तीन तरह से पावर डिस्ट्रीब्यूट की गई है। ये फेडरलिज्म दोस्तों ये क्लास 10th में है दोस्तों, polity में। मैं आपको जब NCERT series शुरू करूँगा तो तब मैं आपको ये सब चीज़ें पढ़ाऊँगा। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है, यहाँ पर तीन लिस्ट है हमारे पास। तो तीन लिस्ट दोस्तों कौन कौन सी है, एक तो आती है यूनियन लिस्ट। यूनियन लिस्ट का मतलब जो सेंट्रल गवर्नमेंट चलाती है उसको बोलते हैं यूनियन लिस्ट, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों जब संविधान लागू हुआ था उसमें जो सब्जेक्ट थे वो 97 थे, लगभग आज के दिन जो है दोस्तों 98 सब्जेक्ट है यहाँ पर, ठीक है। और ये क्वेश्चन जो सब्जेक्ट वाले क्वेश्चन दोस्तों ये यूपीएससी लेवल में आते हैं, वैसे बाकी छोटे मोटे एग्जाम पे तो सिर्फ ये आ गया यूनियन लिस्ट के अंदर क्या आता है। तो यूनियन लिस्ट के अंदर क्या आता है जो सबके लिए कॉमन होता है, जैसे हमारी डिफेंस है वो सबके लिए कॉमन है ना, तो वो किस में आएगा दोस्तों, यूनियन लिस्ट में आएगा, है ना। तो यूनियन लिस्ट में वो चीज़ आती है जो सबके लिए कॉमन हो, ठीक है। अच्छा, अब स्टेट लिस्ट में क्या आएगा, स्टेट लिस्ट में दोस्तों ये होता है कि जो स्टेट के लिए इंपॉर्टेंट है वो स्टेट के लिए आ जाता है, ठीक है। स्टेट लिस्ट में वो चीज़ आ जाएगी जो स्टेट के लिए इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर दोस्तों एक चीज़ है, स्टेट अपना कानून बना सकता है, स्टेट अपना कानून बना सकता है, लेकिन अगर यूनियन ने अपना कानून ला दिया तो स्टेट का कानून वहाँ पर मान्य नहीं होगा। तो ये बात इंपॉर्टेंट है, ठीक है। स्टेट क्या होता है, स्टेट का जो विधानसभा है वो अपना कानून पारित कर सकता है, लेकिन अगर वो कानून सेंटर के कानून को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा हो तो वो कानून मान्य नहीं होता है, वहाँ पर माना सेंटर का ही जाता है। हेड तो देखो कौन है, पावर तो किसकी है, यूनियन की है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या था, यहाँ पर पहले 66 विषय थे शायद अंतर्गत थे, अभी शायद यहाँ पर 61 विषय हैं। दोस्तों ये डाटा जो है थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है ना, क्योंकि मैंने ये देखा तो अलग अलग जगह थोड़ा बहुत कहीं 61 कहीं 62 ऐसा दिया हुआ था। तो दोस्तों इसको आप थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा, इसके लिए मैं थोड़ी सी माफ़ी चाहूँगा क्योंकि एग्जैक्ट डाटा दोस्तों अवेलेबल बहुत मुश्किल से मैंने ये ढूंढा है एग्जैक्ट डाटा। तो दोस्तों अगला है हमारे पास कंकरेंट लिस्ट। यहाँ पर दोस्तों क्या होता है, यहाँ पर वो दोनों होता है, कुछ स्टेट के अंदर आता है, कुछ राज्य के अंदर आता है, ठीक है। जैसे दोस्तों एजुकेशन हो गया, एजुकेशन जो है राज्य का भी है और स्टेट का भी है। जैसे फॉरेस्ट हो गए, फॉरेस्ट राज्य के भी होते हैं और सेंट्रल के भी होते हैं। तो दोस्तों इस तरह की चीज़ें कहाँ आती हैं, कंकरेंट लिस्ट में आती हैं। तो दोस्तों मैंने आपको तीनों चीज़ें बताई ना। यहाँ पर एग्जाम्पल मैंने आपको क्या दिया, यहाँ पर मैंने आपको दिया मिलिट्री डिफेंस, है ना।
अच्छा, दूसरे में क्या होता है, स्टेट, स्टेट की क्या होती है, पुलिस होती है ना, पुलिस सेंटर की नहीं होती है, पुलिस किसकी होती है, स्टेट की होती है, ठीक है। ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। दूसरा दोस्तों कंकरेंट लिस्ट, कंकरेंट लिस्ट किसकी होती है, ये दोस्तों दोनों की है, यानी कि स्टेट की भी और सेंटर की भी है। जैसे मैंने कहा था स्कूल हो गए, ठीक है, कुछ हॉस्पिटल्स हो गए, तो ये सब चीज़ें दोस्तों ये आपको हमने तीन लिस्ट पढ़ी है और तीनों की अपने अपने पावर है और तीनों ही इसी तरह से काम करते हैं। तो दोस्तों इसको बोलते हैं 50, क्या बोलते हैं हमारा फेडरल स्ट्रक्चर। दोस्तों यहाँ पर पहले 66 थे, अब 61 है, और कंकरेंट में जो है दोस्तों फिलहाल जो हमारे पास सब्जेक्ट है वो कितने हैं, जो कंकरेंट में जो सब्जेक्ट है हमारे पास वो है हमारे पास फिलहाल 40, 52 है ना, 52 या कहीं 56 भी देख रहा था मैं, कहीं 58 भी देख रहा था। तो दोस्तों इस तरह की 47 तो जब संविधान बना उसमें का वर्तमान ये है, ठीक है। तो ये हमारे ये सब्जेक्ट है। दोस्तों आठवीं अनुसूची कहती है भारतीय भाषाओं के बारे में। यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पर भारतीय संविधान में जिन भाषाओं को मान्यता दे रखी है उनके बारे में बात की जाती है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर पहले तो 14 भाषाएँ थी, ठीक है, जब संविधान बना तो 14 भाषाओं को मान्यता दी गई थी। तो दोस्तों उसके बाद क्या हुआ, ये आठवीं अनुसूची में भाषा है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों क्या हुआ, 1967 में, 1967 में, ठीक है, 21st amendment हुआ, सबसे 21st amendment हुआ। 21st amendment में क्या हुआ दोस्तों, यहाँ पर सिंधी को जोड़ दिया गया, तो 14 से भाषाएं कितनी हो गई, 15 हो गई, ठीक है दोस्तों, सिंधी को जोड़ दिया गया। फिर उसके बाद दोस्तों 1992 में, ठीक है, 67 के बाद 92 में क्या किया, यहाँ पर एक और संशोधन किया, ठीक है, 71वां संशोधन अमेंडमेंट संशोधन किया गया। यहाँ पर कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली को जोड़ दिया गया, यानी कि यहाँ पर KMN, बस आप याद रखोगे KMN, ठीक है, जिसको जिस तरह से वर्ड याद होता है KMN याद रखोगे या MKN याद रखोगे इस तरह से। तो कौन कौन से थे यहाँ पर दोस्तों, तीन, एक था कौन सा, कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली, इनको संविधान में ऐड किया गया था। अब चार भाषाएं ऐड हो चुकी है। तो दोस्तों उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद 2004 में फिर से एक संशोधन किया गया दोस्तों, ये था 92वां संशोधन, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों BDMS को ऐड करा गया, BDMS, ये तो आप समझ गए बोडो, डोगरी, ठीक है, बोडो हो गया, डोगरी हो गया, मैथिली हो गया और एक हो गया सांथली, ठीक है, इन चार भाषाओं को ऐड किया गया था BDMS को, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर इससे आपको साथ साथ में ये भी देखने को मिलेगा कौन से अमेंडमेंट में क्या हुआ था। देखो 21 + 71 करोगे तो 92, और ये तीनों किसके लिए, भाषा के लिए, तो आपको याद हो गया ना, 21 और 71, 21 में क्या क्या था, एक को जोड़ा था, 71 अमेंडमेंट में 3 को जोड़ा था, और 1 और 3 कितने होते हैं तो 4, यानी कि यहाँ भी 92 और यहाँ भी 4, 92 में 4 को जोड़ा गया, टोटल 8 को इस तरह से जोड़ा गया और ये बन गया हमारे 22 भाषाएं दोस्तों। ये थी आठवीं अनुसूची, ठीक है। आठवीं अनुसूची में भाषाओं के बारे में बताया गया है। दोस्तों नौवीं अनुसूची में यहाँ पर हमें बताया गया है कि संपत्ति का अधिग्रहण, यानी कि संपत्ति का अधिकार। दोस्तों ये संपत्ति का अधिकार जो है सबसे पहला जो नौवीं अनुसूची थी दोस्तों, ये जो सबसे पहला संशोधन हुआ था हमारा अमेंडमेंट, संविधान में पहला अमेंडमेंट हुआ था, ये यही था दोस्तों कि संविधान में अनुसूची प्रथम संविधान संशोधन थी और ये 1951 में जोड़ी गई थी, ये नौवीं अनुसूची, क्योंकि मैंने कहा था ना पहले 8 ही थे, तो बाद में ये 1951 में ये अनुसूची जोड़ी गई। अब ये क्यों जोड़ी गई, देखो यहाँ पर क्या हुआ दोस्तों, पहले जो भारत की जो ज़मीन जायदाद थी वो आपको पता होगा, आप पढ़ते होंगे, वो ज़्यादातर लोग वो ज़मींदार लोगों के पास या जो ठीक है वो ताल्लुकदार लोग थे उनके पास ज़्यादा ज़मीनें रहती थी। तो दोस्तों अब क्या होता था कि वो लोग आए दिन अपने अधिकार को लेकर किसके पास जाते थे, कोर्ट के पास जाते थे कि भाई ये ज़मीन मेरी थी, आज इसमें ये हो गया, कल उसमें वो हो गया, तो मतलब कोर्ट कितने केस सुलझाए। तो उन्होंने क्या किया, एक मैंने कहा था ना कि हमारा संविधान लचीला है, तो उन्होंने क्या डाल दिया, एक नवी अनुसूची डाल दी। उसके अंदर उन्होंने कहा कि जो भी चीज़ें इसमें डाल दी गई है उनको कोर्ट कभी चुनौती नहीं दे सकता। तो जो भी ऐसा कुछ केस लेके आता था तो उसको नवी अनुसूची में डाल दिया गया कि लैंड रिफॉर्म के बारे में कि अब आपका कोई ऐसा अधिकार नहीं होगा, ठीक है, और उसको कोर्ट उसको कोई भी चुनौती नहीं दे सकता था। लेकिन ठीक है, और इसी के अंदर दोस्तों 284 अधिनियम है, इसी के अंदर, इसके अंदर 284 अधिनियम थे कि चुनौती नहीं दी सकती, ठीक है। लेकिन दोस्तों अब फिर क्या हुआ, इसमें क्या हुआ दोस्तों, अब तक ये मान्यता थी कि नौवीं अनुसूची में सम्मिलित कानूनी की न्यायिक समीक्षा नहीं की जा सकती। लेकिन दोस्तों फिर क्या हुआ, 1 जनवरी 2007 में, ठीक है, फिर क्या हुआ, संविधान पीठ के एक निर्णय द्वारा यह स्थापित किया गया, संविधान पीठ के एक निर्णय द्वारा यह स्थापित किया गया कि नौवीं अनुसूची में सम्मिलित किसी भी कानून को इस आधार पर चुनौती दी जा सकती है कि वो मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करता है। यानी कि ये कह के उसको मतलब चुनौती दे सकती है कि वो मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करता है। दोस्तों यहाँ पर एक केशवानंद भारती केस हुआ था दोस्तों, उसके बारे में यहाँ पर बात थी कि जुडिशियल रिव्यू हो सकता है। और ये जो जुडिशियल रिव्यू थी किसके बाद से, 24 अप्रैल 1973 के बाद जितनी भी चीज़ें थी उनमें जुडिशियल रिव्यू हो सकता था। और ये कब से बात आई थी दोस्तों, ये कब आया था, ये आया था 11 जनवरी 2007 को ये कानून पास किया गया था। इस दिन बोला गया, लेकिन किस दिन से होगा कहा था, उन्होंने कहा था 24 अप्रैल 1973 के बाद से जितने भी केस ऐसे आ रखे हैं उन पर रिव्यू कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर केशवानंद भारती केस आया था, उसने बहुत सबको चौंका दिया था, तो इस तब जाके सुप्रीम कोर्ट ने 11 जनवरी 2007 को ये बात कही। तो दोस्तों ये था नौवीं अनुसूची। यहाँ पर जितने भी लैंड से रिलेटेड डिस्प्यूट हैं वो सब यहीं होते हैं, ठीक है। अच्छा, अब आते हैं 10वीं अनुसूची में। दोस्तों ये है दल बदल कानून। अब ये दल बदल कानून क्या है, एंटी डिफेक्शन, डिफेक्शन और एंटी डिफेक्शन, ठीक है। यहाँ पर डिफेक्शन एंटी डिफेक्शन, ये कब बदला दोस्तों, इसको डाला गया 10वीं अनुसूची को 52वें संशोधन में, ठीक है, 1985 में जब राजीव गांधी की सरकार थी उस वक्त दोस्तों इस संशोधन को डाला गया, इस अनुसूची को डाला गया। दोस्तों इसको बोल दिया। यहाँ पर क्या था कि पहले को जैसे मान लो मैं चुनाव लड़ता हूँ बीजेपी की पार्टी से, ठीक है, जैसे मैं चुनाव जीता और मैं कांग्रेस में चले गया, तो इसका मतलब मैंने तो जनता को धोखा दिया ना, तो इसका मतलब ये है दल बदलू कानून। तो इसको हटाने के लिए, इसकी मेंबरशिप को ख़त्म करने के लिए अगर तो यहाँ पर क्या डाला गया, एक अनुसूची डाली गई जिसको कहा गया डिफेक्शन और एंटी डिफेक्शन। यहाँ पर बहुत सारे नियम कानून बनाए गए।
कि कोई अगर किसी पार्टी में जाता है तो वो कैसे जा सकता है, ठीक है, तो कैसे जा सकता है, मतलब ऐसा धोखा देके नहीं जा सकता, ठीक है। तो इसमें डिफेक्शन और एंटी डिफेक्शन के बारे में बात की गई। दोस्तों हमारी 11वीं अनुसूची जो थी दोस्तों 1993 में 73वें संविधान संशोधन के तहत डाली गई। और ये संविधान संशोधन भी मैं आपको बताऊंगा, मैं आपको ना बीच बीच में याद दिलाते रह रहा हूँ, क्योंकि मैं जिस दिन आपको पढ़ाऊंगा ना एक साथ, उस दिन ये सब आपको याद आ रहा होगा कि देखो मैं आपको बताऊंगा कि 73 संशोधन में क्या है, है ना, इस तरह से। तो 73वां संशोधन दोस्तों यहाँ पर डाला गया था किसके लिए, ग्राम पंचायत के लिए, यानी कि एक रूरल गवर्नमेंट होनी चाहिए, रूरल की लोकल गवर्नमेंट होनी चाहिए, ठीक है। 73वें संशोधन में ये 1993 में जोड़ी गई थी, ठीक है। और इसमें क्या कहा था कि एक लोकल गवर्नमेंट होनी चाहिए हमारे पास, ठीक है। और दोस्तों इसमें जो है ना, इसमें हमारे पास 29 सब्जेक्ट हैं। ये जो ग्राम पंचायत वाला है इसमें दोस्तों हमारे पास 29 सब्जेक्ट है, ठीक है। फिर आते हैं दोस्तों आखिरी अनुसूची हमारी 12वीं। यहाँ पर कहा गया दोस्तों ये अनुसूची 74, ये हमें पता है 74 संविधान संशोधन में डाली गई, ठीक है। और यहाँ पर क्या था, जैसे जिस तरह से गांव में एक लोकल गवर्नमेंट बनानी थी, उसी तरह शहर में भी एक लोकल गवर्नमेंट बनानी थी। जैसे आपको देखा होगा शहर में कौन होता है, म्यूनसिपैलिटी होती है, गाँव में कौन होता है, प्रधान होता है, पंचायत होती है, शहर में मेयर होता है, है ना, इस तरह से काम चलता है। तो दोस्तों ये डाला गया 12वीं अनुसूची में, यानी कि 74वें संविधान संशोधन 1993 में, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों कितने विषय हैं इसके, 18 फंक्शन इसको दिए गए हैं, म्यूनसिपैलिटी को 18 फंक्शन दिए गए हैं। तो दोस्तों ये थे हमारे पास अनुसूचियाँ। उम्मीद करता हूँ आपको बहुत कुछ समझ में आया होगा, बहुत कुछ नया सीखने को मिला होगा। अगर आपको कुछ नया सीखने को मिला है तो दोस्तों प्लीज़ ज़रूर कमेंट में बताइए कि हमें आज ये नया सीखने को मिला, तो मुझे अच्छा लगता है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आपको कुछ नया सिखाऊँ। तो चलिए दोस्तों अब एक ट्रिक की तरह जाते हैं, जो कि आप लोग ट्रिक ट्रिक करते रहते हो, तो चलो ट्रिक की तरह जाते हैं। ये हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए हैं और मतलब दोनों हैं, आपको जो पसंद आता है वो आप देख लीजिए, जो आपको अच्छा लगता है। तो दोस्तों क्या था देखो, SP की कसम राज्यसभा में अनुसूचित जनजाति और जनजातियों ने, तो SP साहब थे कोई, उनकी कसम खा दी, ठीक है, उनकी कसम खा के कोई बोल रहा है कि राज्यसभा में क्या हुआ, जो अनुसूचित जनजाति थे और जो जनजाति थे ने अपनी शक्ति क्या करी, उन्होंने अपनी शक्ति दिखाई। किसने दिखाई शक्ति? अनुसूचित जनजाति और जनजाति के लोगों ने अपनी शक्ति दिखाई, ठीक है। और वो किसकी कसम खा के बोलता है? SP की कसम खा के बोलता है। कोई एक बंदा बोल रहा है SP की कसम, राज्यसभा में अनुसूचित जनजाति और जनजातियों ने अपनी शक्ति दिखाई। तो क्या हुआ, अपनी शक्ति दिखाई, जब आप शक्ति दिखाओगे तो कुछ होगा ना, तो अपनी शक्ति दिखाई तो क्या हुआ, तो उनको भाषा के आधार पर ज़मीन दे दी गई। उनको भाषा के आधार पर कि भाई अच्छा वहाँ पर बहुत सारे अनुसूचित जनजाति और जनजातियों के लोग आए थे, तो देखो वहाँ पर वो लोग आए थे, तो क्या हुआ, उनकी शक्ति बढ़ गई कि सब एक साथ आ गए। तो अब राज्यसभा को क्या करना पड़ा, उनको उनकी शक्तियाँ देनी पड़ी, ठीक है। अब उनकी उन्होंने शक्ति दिखाई तो उनको ज़मीन देनी, भाषा के आधार पर, उनको भाषा के आधार पर पहले बांटा गया, फिर भाषा के आधार पर बांटते हुए उनको ज़मीन दे दी गई, ठीक है, ज़मीन दे दी गई। अब ज़मीन कहाँ कहाँ दी, कुछ को दी पंचायत में और कुछ को दी म्यूनसिपैलिटी में, यानी कि दो जगह उनको ज़मीन दे दी गई, कुछ को पंचायत में दी, कुछ को म्यूनसिपैलिटी में दी। चलिए दोबारा देखते हैं trick. SP की कसम, राज्यसभा में अनुसूचित जनजाति और जनजातियों ने अपनी शक्ति दिखाई तो भाषा के आधार पर उनको ज़मीन दे दी, भाषा अपनी शक्ति दिखाई तो उनको भाषा के आधार पर ज़मीन दे दी गई। और कहाँ दी गई, कुछ को दे दी गई पंचायत में, कुछ को दी गई म्यूनसिपैलिटी में, ठीक है दोस्तों। ये थी हमारी ट्रिक। और ट्रिक की कैसे बनता है ये ट्रिक का बाप, देखो एस से हो गया दोस्तों हमारे पास, मैंने आपको बताया स्टेट्स, पी से हो गया पैसा, पैसा बोले तो पेंशन, एस से स्टेट, पी से पेंशन, तो पहले और दूसरे तो ये हो गए, पी से पैसा और एस से स्टेट, स्टेट और दूसरे में पैसे की बात हो रही थी, पेंशन की बात हो रही थी, इमोल्यूमेंट्स की बात हो रही थी, तो इमोल्यूमेंट्स, पैसा, पेंशन, ठीक है, ये सब वही है, ठीक है। तीसरे में कसम की बात हो रही थी, मैंने बताया था किस किस के पैसे की बात होती है और किस किस की कसम की बात हो रही थी। मैंने कहा था कसम खाता है M C M C J, इनकी कसम की बात हो रही होती है, बिल्कुल आप समझ गए होंगे। फिर दोस्तों मैंने कहा था चौथे में कौन है, राज्यसभा, राज्यसभा चौथे में, और मैं आपको बताता था कौन से स्टेट में हाईएस्ट राज्यसभा होती है, 31 सीट है, कहाँ से, यूपी से। फिर मैंने कहा था महाराष्ट्र से 19, फिर है दोस्तों कहाँ से, मैंने आपको ये भी तीनों स्टेट बता दिया था, ठीक है, तमिलनाडु से। तो चलिए ठीक है। उसके बाद दोस्तों अनुसूचित जनजाति, मैंने कहा था पाँचवीं में अनुसूचित जनजाति है, यहाँ पर पूरे भारत की बात की गई है, यहाँ पर लगभग लगभग 10 स्टेट हैं भारत में जहाँ पर ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल को बनाया गया है। इन जगहों पर मैंने आपको ये भी बताया कि 3/4 रिप्रेजेंटेशन होता है MLA वहाँ के पार्टिकुलर ट्राइब्स का, ठीक है, ये भी मैंने आपको बताया। उसके बाद दोस्तों फिर जनजातियों के बारे में बताया, जनजातियाँ कहाँ की बताई दोस्तों, मैंने आपको बताया ATM money की बताया, ATM money, ATM square बोलो, ATM money square बोलो, यहाँ के बारे में बताया, ठीक है। फिर शक्ति, यानी कि किसकी शक्ति की बात हो रही है दोस्तों, यहाँ पर केंद्र और राज्य और दोनों के मिल के जो शक्ति का अलग अलग बंटवारा किया गया है उसकी बात हो रही है। फिर भाषा, 8वें भाषा है, पहले 14 थी, अब कितनी हो गई दोस्तों, 22 हो गई। देखो इसको देख के आपको पता चल रहा होगा कि आपने पूरी वीडियो में क्या सीखा है, है ना, बिल्कुल पता चल रहा होगा, नहीं मुस्कुराइए मत, आपको पता चल रहा है, ठीक है। अब जमीन, भाषा के आधार पर उनको जमीन दे देगी, तो जमीन से रिलेटेड जितने भी 9 में है दे दी गई, दे दी गई, दे दी गई। यहाँ डिफेक्शन से द से दल बदलू भी आ सकता है और द से डिफेक्शन भी आ सकता है, तो डिफेक्शन एंटी डिफेक्शन, या दे दी से दल बदलू, आप ये लिख सकते हो, ठीक है। अब कहाँ दी, कुछ को पंचायत में दी और कुछ को म्यूनसिपलिटी में दी। तो दोस्तों ये था हमारा ट्रिक, ठीक है। ये अगर आपको ये समझ में आता है तो ठीक है, कुछ नहीं करना आपको, ये 2-3 बार पढ़ना है कि SP की कसम, राज्यसभा में अनुसूचित जनजाति और जनजातियों ने अपनी शक्ति दिखाई तो उनको भाषा के आधार पर जमीन दे दी गई, कुछ को पंचायत में दे दी गई, कुछ को म्यूनसिपलिटी में दे दी गई। दोस्तों अब मैं आता हूँ उनके लिए जिनको हिंदी पर ज़्यादा पसंद नहीं है, तो उनके लिए दोस्तों हमारे पास है टीयर्स ऑफ ओल्ड PM। कोई बेचारे बुढ़े PM थे हमारे, जैसे मान लो मनमोहन सिंह, और वो रो रहे थे, ठीक है, तो उनके आंसू आएंगे, तो टीयर्स ऑफ ओल्ड PM। तो दोस्तों ये तो बहुत पुरानी ट्रिक है, आपको शायद पूरे यूट्यूब में सब जगह ये मिलेगी मिलेगी, लेकिन दोस्तों इसकी तो गारंटी है, इसको कोई ढूंढ के दिखा दे मेरे सिवा, 1000 रुपये का इनाम दूंगा अगर ये कोई कहीं ढूंढ के दिखा देगा मेरे सिवा, ये मैंने बनाई है, ठीक है दोस्तों। तो टीयर्स ऑफ ओल्ड PM, तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं टेरिटरी की, ठीक है। टी से आता है हमारी टेरिटरी, देखो मैंने आपको एक एक चीज़ बता रखी है, टी से आता है टेरिटरी, ई से आता है टेरिटरी यानी कि स्टेट और टेरिटरी जो भी कम ज़्यादा होती है, ई से आता है एमोलूमेंट्स, एमोलूमेंट्स की मतलब ये होता है सैलरी, उनका प्रोविजंस, ठीक है, ये बात हो रही है। फिर ए से आता है एफर्मेशंस एंड ओथ, दोस्तों एफर्मेशंस एंड ओथ, फिर ए हो गया, फिर हो गया आर, आर से हो गया दोस्तों राज्यसभा, ठीक है, फिर हो गया दोस्तों एस, एस से हो गया हमने कहा था शेड्यूल ट्राइब, फिर ओ से हो गया अदर शेड्यूल ट्राइब, यहाँ पर अदर मतलब ATM square की बात हुई थी। शेड्यूल ट्राइब में हमने कहा था 10 स्टेट में बात हुई थी, एडवाइजरी काउंसिल बनाई जाती है। फिर आता है फेडरल स्ट्रक्चर कैसा है, फेडरल स्ट्रक्चर 3 भागों में बांटा है, इनकी शक्तियों को प्रदान किया है। फिर आता है ऑफ ओल्ड, ओ से ऑफिशियल लैंग्वेज, कितनी कितनी लैंग्वेज मानी गई है यहाँ पर, 22 भाषाओं को माना गया है कि ऑफिशियल लैंग्वेज हो सकती है। फिर OL से हो गया लैंड रिफॉर्म्स, यानी कि ये 9th हो गया। डी से हो गया डिफेक्शन, एंटी डिफेक्शन हो गया 10 हो गया। पी से हो गया पंचायती और एम से हो गया म्यूनसिपलिटी। दोस्तों यहाँ कन्फ्यूजन होता है कि पंचायती पहले था कि म्यूनसिपलिटी पहले था, तो आपको पता है पीएम प्रधानमंत्री, अब बताओ मंत्री पहले आएगा कि प्रधानमंत्री पहले आएगा? प्रधानमंत्री पहले आएगा, तो प्रधान पहले आएगा कि मंत्री पहले आएगा? प्रधान आएगा ना, तो प्रधानमंत्री, ठीक है। तो आपको ये समझ में आया होगा। तो ये था हमारा, ठीक है, क्या ट्रिक आपने इंग्लिश में भी बोली, आपने हिंदी में बोली, मैंने आपको एक एक अनुसूची समझा दी है और एक एक अनुसूचियों के बारे में मैंने आपको गहन में बता दिया है। कि दोस्तों अभी भी इसमें बहुत सारी चीज़ें होंगी जो मुझे पता है कि छूट गई होंगी, क्योंकि आपको पता है nobody is perfect, but I have tried my best, ठीक है, टू एक्सप्लेन you better ना, मैंने अपनी कोशिश की है कि मैं आपको बहुत अच्छी तरह से समझा पाऊँ। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो वाकई अच्छी लगी है तो प्लीज़ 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 कमेंट कीजिए और आप बताइए ज़रूर कि आपको वीडियो कैसी लगी है। दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए।